हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Manasa, आप सभी का मेरे चैनल में हृदयपूर्वक स्वागत है। तो यहाँ पे ना तुलसी जी के सामने मैंने दिया जलाया था, लेकिन हवा इतनी तेज़ से चल रही है कि दिया नहीं रुक पा रहा था। कुछ देर के लिए हाथों को रखा था, लेकिन फिर भी हवा के वजह से ना। और ये जो दिया है ना, ये ग्लास का दिया है, मैंने आपसे शेयर भी किया था ना, स्पेशली तुलसी जी के सामने दिया जलाने के लिए ही मैंने वो वाला ग्लास वाला दिया मंगाया था, लेकिन वो भी नहीं रुक पा रहा है। तो कुछ देर के लिए वहाँ ही मैं खड़ी हो गई थी, फिर बाद में अंदर आती हूँ और अपने लिए नाश्ता बना रही हूँ। तो आज रोटी बना रही हूँ। तो मायके से आटा लाई थी ना, तो बहुत ज़्यादा आटा है ना, तो इसीलिए मैंने सोचा कुछ दिन मतलब दो दिन में एक बार या तीन दिन में एक बार मैं इस तरह से रोटी ही बनाती हूँ। तो अभी नाश्ते के लिए हो जाएगा। कभी-कभी ना रात में भी मैं रोटी बना रही हूँ। तो बच्चों को भी मैंने नाश्ते में रोटी ही बना के दे दी, तो बच्चे खा लिए। और अभी मेरे लिए बना रही हूँ, हस्बैंड नहीं है, अगर वो आ जाएंगे तो उनके लिए भी बना दूँगी, लेकिन अभी फ़िलहाल मेरे लिए ही बना रही हूँ। तो अभी देखिए ठंड का मौसम चल रहा है ना, तो इसीलिए एक ही बार बना के नहीं रखती हूँ। जब किसी को खाना होगा तो तभी मैं बना के दे रही हूँ। इस तरह से गरम-गरम खाने से ही अच्छा लगता है ना। और कुछ देर के लिए हम बना के रखते हैं ना, तो ठंड के वजह से खाने का मन भी नहीं कर रहा था, तो इसीलिए मैंने सोचा कि जब का तब मतलब जिसको जब खाना है तब भी एक दो रोटी बना के दे दूँगी। अभी मेरे लिए तो मैं बना ली, कुछ आटा बच गया है, मतलब अभी पतिदेव के लिए वो आटा मैंने रखा है, वो आने के बाद बना दूँगी। तो देखिए रोटी के साथ मैंने चाय भी बना दी, और इस चाय में ना चीनी जो है बहुत कम डाला है, इसका रीज़न जो है आपको आगे पता चलेगा। तो कभी-कभी ना इस तरह से चाय के साथ रोटी खाने का मन करता है ना। और ये जो रोटी है तो जैसे हम प्लेन रोटी बनाते हैं ना, उस तरह का नहीं है, थोड़ा सा तेल लगा के मोड़ के जो हम बनाते हैं, शायद पराठा कहते होंगे, तो वो वाला रोटी है। तो अभी देखिए न्यूज़पेपर पढ़ते हुए मैं अपना नाश्ता कर रही हूँ। तो कुछ दिनों से ना हमारे यहाँ न्यूज़पेपर आ रहा है, तो मुझे ऐसा लग रहा था कि हमें घर के कामों से थोड़ा सा टाइम लेते हुए देश में दुनिया में क्या चल रहा है वो भी जानना चाहिए। तो हम बस घर के इर्द गिर्द ही हम सोचते रहते हैं, लेकिन हमें ना क्या बोलते हैं, बाहर का भी ज्ञान होना ज़रूरी है। तो इसीलिए पहले तो मैं न्यूज़पेपर डेली पढ़ती थी कोरोना से पहले, लेकिन कोरोना के वजह से न्यूज़पेपर बंद हो गया था। लेकिन अभी मैं फिर से शुरुआत कर रही हूँ। न्यूज़पेपर पढ़ने की एक आदत होनी चाहिए, तो वो अभी मैं <laughs> कंटिन्यू कर रही हूँ। मुझे अच्छा लगता है न्यूज़पेपर पढ़ के। फिर बाद में देखिए मेरा नाश्ता हो गया है, और ये कुछ स्वीट कॉर्न्स ये लाए थे कल, तो इन्हें मैं छील के कुकर में डाल देती हूँ। तो हमारे बच्चों को बहुत पसंद है, बहुत बार मैंने आपसे कहा भी है और शेयर भी किया है कि इसे हम कैसे बना के खाते हैं। तो वही मैं बनाने वाली हूँ। और देखिए ये कुछ तुरई है, इनका भी मैं सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। तो कल ही लाए थे कुछ वेजिटेबल्स और कुछ क्या बोलते हैं स्वीट कॉर्न्स लाए थे। और ये जो सीताफल आपको दिख रहा है ना, तो कुछ सीताफल भी लेके आए थे। और ये जो अभी किचन का जो भी वेस्टेज है, मतलब इस तरह का जो भी वेस्टेज है ना, ये मैं बाहर नहीं फेंक रही हूँ। तो मैंने कुछ पौधे रखे हैं ना, तो उनके लिए खाद बनाने के लिए इन्हें मैं अलग से निकाल के रख रही हूँ। तो बस अभी खाना भी बन चुका है। एक तरफ चावल चढ़ाया है और दूसरे तरफ तुरई की सब्जी भी बन चुकी है। तो आज बस जल्दी जल्दी खाना बनाना हो गया है। और अभी ना मैं अपने लिए ओज़ीवा का ड्रिंक बना रही हूँ। तो ये ओज़ीवा का plant based Herbalance drink है फॉर पीसीओएस। अगर आप पीसीओएस के बारे में नहीं जानते हैं तो मैं डिटेल में बताती हूँ कि आखिर ये पीसीओएस होता क्या है। तो इसके ना कुछ कॉमन सिम्टम्स होते हैं, जैसे इरेगुलर पीरियड्स होना, हार्मोनल इम्बैलेंस होना और अचानक से हमारे फेस में एक्ने और पिंपल्स हो जाना और हमारे मूड स्विंग्स बदलते रहना, अचानक से वेट गेन होना, डिप्रेशन में चले जाना और फेशियल हेयर का ग्रोथ होना। तो ये सारे जो सिम्टम्स है ये पीसीओएस के ही हो सकते हैं। तो इस प्रॉब्लम से बाहर निकलने के लिए मैंने अपने डेली डाइट में ओज़ीवा को ऐड किया है और ये पूरी तरह से नेचुरल प्लांट बेस्ड है और इसमें ना नाइन पीसीओएस के हर्ब्स मिलाए गए हैं। और इस प्रोडक्ट में क्लियरली लिखा गया है कि ये हमारे बॉडी में प्रोटीन और ओमेगा थ्री को इंक्रीज़ करता है। तो ओज़ीवा के साथ साथ ना हमें मेडिटेशन, एक्सरसाइज भी फॉलो करना है और प्रोसेस्ड फूड को, जितने भी जंक फूड होते हैं, बाहर के फूड होते हैं, उनसे हमें दूर ही रहना है। मतलब हेल्दी फूड हमें लेना है। सुबह के टाइम पे डिटॉक्स ड्रिंक होता है वो लेना है, फिर बाद में हेल्दी नाश्ता करना है, फिर ओज़ीवा का ये ड्रिंक लेना है, फिर लंच करना है। मतलब ब्रेकफास्ट और लंच के बीच का जो भी मिड मॉर्निंग का टाइम होता है उस टाइम पे हम ओज़ीवा का ये हर बैलेंस का ड्रिंक हम ले सकते हैं। इसके लिए 150 फिफ्टी एम एल वाटर में टू स्कूप्स ओज़ीवा पाउडर लेके उसे अच्छे से मिला के उस पानी को हमें पीना है। और ओज़ीवा से हम जो भी परचेज़ करते हैं तो उसका कुछ प्रॉफिट किसानों को शेयर किया जाता है। और इनका एक एम है कि 2025 तक 10,000 किसानों का हेल्प करना। अगर आपको भी ओज़ीवा का हर बैलेंस का प्रोडक्ट लेना है तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हो। और अभी ना कॉर्न्स भी अच्छे से कुक हो गए हैं। तो सब्जी बनाने से पहले ही मैंने कॉर्न्स को कुक करके रख दी। तो ये बहुत ज़्यादा ताज़ा थे तो इसीलिए मैंने कुकर में ज़्यादा देर तक नहीं रखा, जल्दी कुक हो गए हैं। तो इसमें ना स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और लेमन जूस डाला है। तो मैं ऐसे ही बनाती हूँ। तो बस बच्चों को पैक करके दे दी। फिर बाद में देखिए यहाँ पे मैंने रसम भी बनाया है। तो इमली का ये रसम बनता है, तो ये भी मैं बच्चों को पैक करके दे देती हूँ।
और इसके साथ ना कुछ फ्रूट्स मैं ज़रूर रखती हूँ, चाहे जो भी फ्रूट्स हो। अगर फ्रूट्स नहीं होते हैं तो कुछ ना कुछ खाने के लिए हेल्दी ही मैं रखती हूँ। तो बस दोनों बच्चों को लंच पैक करके दे देती हूँ। तो बस मैं लंच बॉक्सेस लेके जाने ही वाली थी, उतने में ही ये आ गए थे। तो फिर मैंने इनसे कहा है देने के लिए, फिर ये दे के आ गए हैं। और देखिए आज इतने सारे कपड़े हो गए हैं। तो सुबह के टाइम पे मैंने कुछ कपड़े डाले हैं तो वो सूख भी गए हैं। और मेरे कुछ ये साड़ियाँ हैं तो ये मैंने हाथों से धोए हैं, तो अभी मैं इनको भी डाल देती हूँ। तो ऊपर ना इतना अच्छा हवा आता है, तो बहुत बार मैंने बताया होगा, लेकिन फिर भी देखिए आपको पता चल रहा है ना कि कितना अच्छा हवा चल रहा है। और ये जो रस्सी है ना, तो ये प्लास्टिक का रस्सी है, तो यहाँ पे धूप भी बहुत ज़्यादा आता है ना, तो ये टूट गया है। तो बस अभी ये बांध रहे हैं, तो मैंने <laughs> इनको बुलाया है रस्सी बांधने के लिए, तो ये अच्छे से बांध के रखते हैं। और हमारे घर में ना मतलब रोज़ कपड़े होते ही है। और आज ना हम ये वाला ब्लैंकेट भी निकाला है, तो ये बहुत भारी ब्लैंकेट है, तो इसे भी धो के डाला है, क्योंकि ना आजकल ठंड जो है कुछ ज़्यादा ही हो रहा है ना, तो इसीलिए वो वाला ब्लैंकेट निकाल के साफ़ कर दी। और ये कुछ चने थे, तो बस अभी धूप में मैं थोड़ी देर के लिए रख देती हूँ। तो मतलब बहुत दिन के ये चने हैं ना, तो इसीलिए बीच-बीच में कभी-कभार धूप में रखते हैं, तो ज़्यादा दिन के लिए चने हो या कुछ भी दाल होते हैं ना, तो अच्छे रहते हैं। तो ऊपर आ ही रही थी, तो मैंने सोचा कि चने भी लेके आ जाती हूँ और धूप में रखती हूँ। अभी बारह बज रहा है ना, तो तीन चार बजे तक अच्छे से धूप में रखेंगे, फिर बाद में जब मैं कपड़े निकालूंगी तब ये चने भी निकाल दूँगी। और अभी ना शायद चार बज रहा होगा, तो हम दोनों बाहर जा रहे हैं। और ये जो पौधे हैं ना, मैंने ला के रखे थे, और इस पौधे में ना एक फूल भी खिला था, इससे पहले एक फूल खिला था और एक फूल जो है खिलने वाला था। तो मैं बता नहीं सकती कि जब इस पौधे में फूल खिला है ना, मुझे कितना अच्छा लग रहा था। तो मुझे ना थोड़ा सा डर था कि ये पौधे टिक पाएंगे कि नहीं। तो चार पौधे लाई थी ना, उनमें से गुलाब और गुड़हल के पौधे जो है अच्छे से बड़े हो रहे हैं, लेकिन बाकी के दो, हम तो तेलुगु में चामंती कहते हैं, तो वो पौधे थोड़े सूख जा रहे हैं। तो उन्हीं के लिए यहाँ से मिट्टी लेके फिर जाते हैं। तो जब से हम लाए थे ना, उनको ऐसे ही रखे थे। मैं इनसे कह रही थी बहुत दिनों से कि आप मिट्टी और दो अलग से क्या बोलते ये गमला लाओ करके, लेकिन वो नहीं जा रहे थे, नहीं ला रहे थे, और मैं भी बाहर नहीं निकल रही थी। तो बस आज फाइनली हम बाहर जाके मिट्टी लाते हैं। और ये जो दो बकेट्स है ना, ये बहन के यहाँ से लाई थी, मतलब बहन ने दिया है, तो इन्हीं में अभी बाकी के दो पौधे भी हम लगाने वाले हैं।
तो ये भी ना थोड़े परेशान है काम के वजह से, तो इसीलिए तो घर के जो भी छोटे मोटे काम मैं बताती हूँ ना तो ये भूल जाते हैं इनके टेंशन्स के वजह से। तो नए घर में आने के बाद ना इनका काम अच्छा चल रहा था, मैंने आपसे बताया भी था। तो कुछ दिनों तक तो अच्छा चल रहा था, लेकिन बाद में अचानक से पता नहीं क्या हुआ या फिर किसकी buri Nazar लगी है, तब से ना इनका काम ठीक से नहीं चल पा रहा है। मैंने तो youtube में शेयर किया है कि आ, काम अच्छा चल रहा है क्योंकि आप सब हमारा फैमिली जैसे हो, तो मैं आप सबसे शेयर करना चाहती हूँ। लेकिन ऐसे भी कुछ लोग होते हैं जो हमसे जलते हैं। जो भी अभी ये घर दिख रहा है कि इतना बड़ा घर है और घर में छोटे मोटे मैंने चीज़ें भी लाई थी जो ज़रूरत के चीज़ें हैं, तो ये सब देख के शायद उनको लग रहा होगा कि ये youtube से बहुत ज़्यादा पैसे कमाने लगी और ऊपर से इनका भी काम अच्छा चल रहा है। तो ये सब नहीं है, तो हम इतना ज़्यादा youtube से कमाते नहीं हैं और इनका काम भी इतना बड़ा नहीं है कि लाखों रुपए हम महीने कमाते हैं, ऐसा नहीं है। और ऊपर से ना मैं वीडियोस भी रेगुलर अपलोड नहीं करती। अगर इस महीने में देखेंगे तो शायद चार या पाँच वीडियोस मैंने अपलोड किया है। और यहाँ पे मैं आप सबको एक बात बताना चाहती हूँ कि आगे भी मेरे वीडियोस जो है रेगुलर नहीं होंगे, तो इसके पीछे एक कारण है, वो अभी मैं youtube में नहीं बता सकती। तो जो भी मैं करने वाली हूँ वो काम पूरा होने के बाद सबसे पहले मैं आपके साथ ही youtube में शेयर करूँगी, लेकिन अभी कुछ भी उसके बारे में बताने वाली नहीं हूँ, क्योंकि आपके अलावा ना कुछ ऐसे लोग भी ये वीडियोस देखते हैं जो मुझसे जलते हैं और मेरा <laughs> बुराई चाहते हैं, तो इसीलिए अभी फ़िलहाल के लिए मैं कुछ भी नहीं बताने वाली हूँ। तो आगे ना मुझे जब भी टाइम मिलेगा तो मैं छोटे मोटे व्लॉग्स बनाने की कोशिश करूँगी, लेकिन ये बात है कि रेगुलर व्लॉग्स तो नहीं आ पाएंगे, शायद हफ्ते में एक या दो व्लॉग्स मैं बनाऊँगी, वो भी टाइम मिलने से कोशिश करूँगी डालने की। तो यहाँ पे ना बकेट में मिट्टी डाल के पौधा भी रख दी और जो भी सूखे फूल और पत्ते थे ना उन्हें मैं काट रही हूँ। तो फ्रेंड्स आज का व्लॉग यहीं पे मैं एंड कर रही हूँ। अगर ये व्लॉग आपको अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल में कोई नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलते हैं और एक अच्छे से व्लॉग के साथ।